हेलो गाइज़, सब्सक्राइब करें रश्मि व्लॉग यूट्यूब चैनल और बेल आइकन प्रेस करें हमारी नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी एक बहुत ही अमेजिंग सी स्वीट। सिर्फ दो चीज़ों से हम इसे घर पे बनाएँगे। फैंटास्टिक सी दिखने में बहुत अच्छी और आप इसे घर पे बना सकते हैं, बहुत ही सस्ते में बनेगी और किचन के नॉर्मल सामान से हम बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं और हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता ही।
तो मैंने लिया यहाँ पे एक लीटर दूध और दूध को मैं डाल देती हूँ कढ़ाई के अंदर। और मैंने नॉन स्टिक पैन का यूज किया है और अब मैं इसे चलाते हुए बॉईल करूँगी। तो मैं क्या करती हूँ, जब मुझे मीठा मावा बनाना होता है ना तो दो से तीन दिन का थोड़ा थोड़ा जो दूध बचा होता है उसे इकट्ठा करके फ्रिज में रख देती हूँ। उसके बाद में मैं उसे बॉईल करके मीठा मावा तैयार करती हूँ। फिर मैं मन चाहे जो स्वीट्स है मावे की वो तैयार कर लेती हूँ। तो आज मैं आपको एक मावे की अमेजिंग सी स्वीट पोस्त के दाने के साथ में और जो शुगर बॉल होती है पोस्त की, उसके साथ में बनाकर बता रही हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी। तो देखिए दूध बॉईल होना स्टार्ट हो गया है। दूध को पहले तो हम पाँच मिनट तक गाढ़ा करेंगे, यानी ऐसे ही बॉईल करेंगे। तो पाँच मिनट जब हो जाए, यानी दूध आधा गाढ़ा हो जाए, तब हमें क्या करना है, इसके अंदर मिला देना है शुगर। शुगर हम कितना मिलाएँगे, तो देखिए एक लीटर दूध है तो एक लीटर दूध के अकॉर्डिंग अगर आप मीठा मावा घर पे बनाते हो तो सौ ग्राम आपको शुगर डाल देना है। उससे क्या होगा कि शुगर भी इसके साथ मेल्ट हो जाएगी और आपका मीठा मावा बहुत ही बढ़िया सा एकदम सॉफ्ट, चिकना, स्मूथ मीठा मावा तैयार हो जाएगा। तो अब देख सकते हो आप दूध काफ़ी गाढ़ा हो गया ना, मतलब आधा हो चुका है, आधा दूध का पानी जो जल गया है। तो मैंने 100 ग्राम शुगर लिया और इसके अंदर डाल दिया है और अब मैं इसे पहले मिक्स करूँगी, उसके बाद में ऐसे ही पाँच मिनट तक और पकाऊँगी ताकि एकदम से दूध जो है गाढ़ा हो जाए और हमारा जो मावा है फटाफट में तैयार हो गया। मैंने यहाँ पे कुछ भी ऐड नहीं किया है। आप चाहे तो इलायची पाउडर यूज कर सकते हैं, केसर के धागे यूज कर सकते हैं, और भी अगर आपको कोई पसंद हो तो वो फ्लेवर आप पसंद इसके अंदर यूज कर सकते हैं। तो मैंने कोई फ्लेवर नहीं दिया है, एकदम प्योर मावा हम निकाल रहे हैं बिना फ्लेवर वाला। तो हम इसे चलाते हुए पका लेंगे। अब आप देख सकते हो दस मिनट के बाद दूध जो है बिल्कुल से गाढ़ा हो चुका है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। मैंने बिल्कुल भी मावे को चिपकने नहीं दिया। नॉन स्टिक पेन में एक खासियत होती है कि आप चलाते रहेंगे तो आपका मावा बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। अब गैस का फ्लेम बंद करने के बाद थोड़ी देर इसको चला के ठंडा करेंगे और फिर मैं इसे तीन पार्ट में डिवाइड कर लूँगी। तो थोड़ा सा मावा हम एक बाउल में निकाल लेंगे जिसके अंदर कि हमें कलर मिलाना है। इसके अंदर मैं ना चॉकलेटी कलर यूज़ करूँगी। तो इस इतना से जो मा, मावे का एक पार्ट मैंने निकाल लिया, इसके अंदर मैं चॉकलेटी कलर यूज़ करके जो है ना चॉकलेटी मावा तैयार कर लेंगे। और थोड़े से मावे को हम पानी यूज़ करेंगे। ये देखिए मैंने चॉकलेटी कलर इसके अंदर डाल दिया है और इसको अच्छे से मिक्स करके हाथों से और फिर ये मावा हम तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हो ये हमारा चॉकलेटी मावा तैयार हो गया है। और थोड़ा सा मावा ये है, इसके अंदर हम थोड़ा सा पानी डाल करके और इसको जो पाइपिंग बैग होती है उसके अंदर डाल लेंगे और बाकी मावे की हम स्वीट्स तैयार करेंगे। तो चलिए स्वीट्स बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम तो ये दिखा देती हूँ मैं क्वांटिटी कितनी कितनी ज़रूरत होती है, किस किस हिसाब से तीन पार्ट में आपको मावे को डिवाइड कर लेना है। और इस तरह से पाइपिंग बैग मैंने घर पे तैयार कर ली है। तो नॉर्मली आप रेडीमेड वाली पाइपिंग बैग यूज कर सकते हैं। मावे में मैंने थोड़ा सा पानी डाल करके हल दो से चार बूंद और फिर थोड़े से मावे को इस तरह से एकदम से चिकना कर लिया है स्पून की हेल्प से। और अब मैं इस मावे को इसके अंदर इंसर्ट कर दूंगी। बस आपको यूज यही करना है। हमने जो ताज़ा मावा तैयार किया है उसी से हमें सब कुछ गार्निशिंग करना है, उसी से हमें स्वीट्स तैयार करनी है और उसी से हमें कलर मिला करके आप जो भी पसंद करते हो वो कलर बीच में ऐड कर सकते हो। तो अब इसकी दो लोई बना लेते हैं। दो लोई करके इस तरह से आपको लंबा बेलना है। लंबा बेलने के बाद में आपको इस तरह से जी देखिए जो कोई गोल गोल हम ये तो जो घोटनी होती है ना हमारी, जिससे हम दही घोटते हैं, उस वाली घोटनी से मैंने बीच में थोड़ा सा इसके स्पेस कर दिया है। और आप जो मैंने कलरफुल मावा तैयार किया था उसको मैंने इस तरह से लंबा लंबा बेल लिया है, जैसे हम गट्टा बेलते हैं ना ठीक वैसे ही। और उसको भी दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। तो देखिए एक पार्ट को इस तरह से लंबा लंबा बेल लिया है एकदम से बराबर में और ऊपर से सिंपल कर लिया प्लेन। अब इसके ऊपर इस लेयर को लगा देंगे। लगाने के बाद जो प्लास्टिक पेपर है ना उससे नीचे वाले साइड वाले को ऊपर इस तरह से चिपका देंगे। तो बस एकदम सिंपल सी स्वीट बहुत ही बढ़िया बनेगी, दिखने में भी बहुत अच्छी और खाने में तो वैसे ही टेस्टी हुई क्योंकि प्योर मावे की बनी हुई है, घर की चीज़ों से बनी हुई है। अब इसे गार्निशिंग करने के लिए मैंने ले लिया है पोस्त दाने, जो शुगर बॉल्स होती है ना पोस्त की, जो कि हमें मिठाई वाले से ही मिल सकती है क्योंकि हम घर पे तो बना नहीं सकते। तो शुगर बॉल्स होती है, इसके अंदर पोस्त होते हैं और शुगर से कोट किए हुए होते हैं पोस्त दाने।
तो आप इस तरह से भी मावे पे कोट कर सकते हैं। बहुत सारी स्वीट्स पे हम लोग यूज़ करते हैं ये शुगर बॉल्स। तो इस तरह से मैंने इस पर कोट कर दिया है। आप लगभग 10 मिनट छोड़ने के बाद मैंने जो थोड़ा सा मावा पतला तैयार किया था पाइपिंग बैग के अंदर डाल करके, उस तरह, उसे इस तरह से लाइनिंग बनाएँगे और फिर बीच में से इसको लाइन को नाइफ़ के हेल्प से या स्पून के हेल्प से इसको ना इस तरह से कर देंगे। बस बहुत ही एक सुंदर सा सिंपल सा डिज़ाइन तैयार हो जाएगा स्वीट्स का। तो आप देख सकते हो कितनी प्यारी सी बन गई है ना, एकदम से फैंटास्टिक नए लुक के अंदर। इसी तरह से दूसरा पार्ट्स भी तैयार कर लेंगे। दस मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे क्योंकि ऊपर वाली जो है ना थोड़ा सा, क्योंकि हमने इसमें दो से चार बूंद पानी यूज़ किया हुआ है पतला करने के लिए, इसको चिकना करने के लिए, तो इसलिए इसको दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद हम कटिंग करेंगे। तो जब ये लेयर ऊपर वाली सूख जाएगी तो हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से आप कोई भी स्वीट्स तैयार कर सकते हो घर पे, बहुत ही बढ़िया बनती है। तो लीजिए हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो ये हमारी नई रेसिपी है, घर में सबको बहुत पसंद आती है और मावे की स्वीट्स तो हम बनाते ही रहते हैं और आपके साथ शेयर भी करते रहते हैं। तो आज की वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, thank you. Video अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। जब भी गेस्ट आए ना तो आप इस तरह से बना लीजिए, बहुत कम सामान से बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में स्वीट्स बनती हैं, प्योर भी होती है, खाने में भी अच्छी लगती है, देखने में भी अच्छी लगती है और ये कहने में भी कि हमने अपने घर पे बनाई है, बहुत ही अच्छी लगती है।